ये देखिएगा यम्मी टेस्टी चिलचिलाती गर्मी में बना करके तैयार करें। बिल्कुल
टेन रुपए के बिस्किट से।
icecream देखिए कितनी यम्मी और कितनी टेस्टी है कि देखने में ही मुंह में पानी आ रहा है। तो चलिए बनाते हैं, देखते हैं कि हमने कैसे बनाए हैं। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए हमने टेन टेन रुपए वाले बिस्किट के पैकेट ले लिए हैं, जो कि तीन पैकेट हमने लिए हैं Bourbon बिस्किट के। तो इनको हम करेंगे ओपन और इनसे बनाएंगे हम टेस्टी यम्मी ice cream, जिसको खा करके एकदम ठंडा ठंडा लगेगा। तो ये देखिए हमने बिस्किट निकाल के रख लिए हैं। तो तीन पैकेट निकाल ले थे, तो एक पैकेट में चार बिस्किट हैं, तो उसके हिसाब से बारह बिस्किट निकले हैं। तो इनको देखिए इसमें हम चार स्पून चीनी ऐड करेंगे। आप मीठा अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। तो इनको हम ग्राइंड कर लेंगे बिस्किटों को साथ में ही। तो ये देखिए अच्छे से ग्राइंड हो चुका है हमारा। तो इसमें हम डालेंगे एक कप दूध, इसको हम डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे मलाई अपनी, जो कि दो स्पून के करीब है। देखिए Bourbon बिस्किट है, इसमें मलाई अब पहले से ही होती है, Cream वगैरह होती है, इस वजह से मलाई इसमें कम डालेंगे। तो दो स्पून के करीब मलाई डालकर फेंट लेंगे, मगर इतना नहीं फेंटना है। अगर ज़्यादा फेंट लेंगे ना तो फिर इससे दूध और बाहर निकल आए, मलाई मक्खन बाहर निकल आएगी। तो देखिए सॉरी गाइस, लाइट चली गई है और ये भी हमारा फेंट चुका, तो इसको रोक नहीं सकते थे, इसलिए हमें दिखाना पड़ रहा है। तो देखिए अच्छे से फेंट चुका है, बट ये ध्यान रखें कि अगर बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, वरना मक्खन और मलाई अलग हो जाएगी। अब मलाई की जगह पर आप Cream भी डाल सकते हैं जो मार्केट में आती है, अमूल Cream वगैरह, व्हिप Cream वगैरह। हमने जनरली घर की दूध की मलाई ऐड करी है। तो ये देखिए इसमें हम डाल देंगे। तो अगर आपको दिखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रही हो तो उसकी वजह से सॉरी गाइस। तो ये देखिए हम इसमें डाल देंगे और इसको हम दो घंटे के लिए रख देंगे जमने के लिए। तो इसको टैप कर देंगे जिससे कि एयर बबल्स वगैरह हैं वो निकल जाएंगे और इसको दो घंटे बाद मिलते हैं। तो देखिए गाइस ऐसे ही हम इसको जमने रखेंगे और इस मिक्सी के जार को भी फ्रीजर, फ्रिज में रख देंगे, ठीक है। तो दो घंटे बाद मिलते हैं आकर के। ये देखिए गाइस लाइट आ चुकी थी, तो दो घंटे में अच्छे से हमारा जम चुका था। ये देखिए जम चुकी है icecream अच्छे से। तो इसको हम दोबारा चर्न करेंगे, क्योंकि जितना हम इसको दोबारा चर्न करेंगे तो उतना ही इसमें एयर्स बनेगा और ये हल्की फुल्की बन जाएगी। तो ये देखिए अच्छे से थिक हो चुकी थी, तो इसको हम फिर से डालकर फेंट लेंगे। मगर बस वही एक चीज़ ध्यान रखनी है कि बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है, वरना कि मक्खन और दूध अलग-अलग हो जाएगा। तो ये देखिए फेंट लिया है एक मिनट के लिए और इसको हम, हम अपने मोल्ड में भर देंगे। देखिए इस तरह से बच्चों खाते हैं ना तो वो खा लेते हैं आसानी से, इसलिए हम इस ice cream मोल्ड में भर रहे हैं, वरना तो आप उसमें उसी तरह के जार में आप भर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ ड्राई फ्रूट डाल देंगे, क्योंकि हम अपने घर में बना रहे हैं तो अपने हिसाब से बनाएंगे। तो अगर Bourbon Biscuits से बना करके तैयार करेंगे ना ice cream, तो एक्स्ट्रा चॉकलेट वगैरह डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये देखिए आप इसको बंद कर देंगे अपनी ice cream स्टिक से और ओवरनाइट के लिए इसको हम रख देंगे जमने के लिए। तो ये देखिए सारा हमने बंद कर दिया है, तो ओवरनाइट के लिए हम रख देंगे इसको जमने के लिए। इतना टेस्टी है ना, जिन बच्चों को चॉकलेट अच्छी लगती है उनके लिए तो ये बहुत अच्छा है। देखिए गुड मॉर्निंग हो गई है सुबह, तो ये देखिए ice cream निकाल रहे हैं, कितनी अच्छे से जम करके आई है। गाइस यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, इसकी वजह से ice cream मेल्ट बहुत जल्दी हो जाती है। तो ये देखिए इस तरह से कुछ नहीं करना पड़ा, बस धीरे से इसको हमने घुमा दिया। और ये देखिए, तो देखिए हमने फ्रिज से सिर्फ एक मिनट के लिए बाहर निकाल कर रखा था और कितने अच्छे से हमारी सारी ice cream स्टिक्स निकल आई हैं और इतनी यम्मी बनकर तैयार हुई है बिस्किट से ice cream. तो इस गर्मी ज़रूर बना करके खाएं अपनी ये ice cream. तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।